Hello friends, welcome to Gk Notes. आज हम फसलों के रोग पढ़ेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि हमने कृषि एवं पशुपालन की सीरीज स्टार्ट की हुई है, जिसकी दो वीडियो आ चुकी हैं और उन दोनों वीडियो में हमने क्या-क्या पढ़ लिया, फसलों के बारे में बेसिक बातें करी थी और फसलों के कौन-कौन से क्षेत्र हैं, कल्चर पढ़े थे, एपीकल्चर, पीसी कल्चर वगैरह, और फसलों के प्रकार और फसलों की किस्में भी पढ़ी हैं हमने, और चावल, गेहूं, मक्का, बाजरा, इन सबको हमने डिटेल में किया है, यानी सभी फसलों को डिटेल में किया है। और आज हम फसलों के रोग पढ़ेंगे और नेक्स्ट वीडियो में फसलों से संबंधित क्रांतियां पढ़ेंगे, ठीक है। और उसके बाद हम पशुपालन पे आ जाएंगे। तो कंप्लीट आपको कृषि एवं पशुपालन करवा दिया जाएगा, जल्दी ही, बहुत जल्दी करवा दिया जाएगा। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। पीडीएफ के बारे में आपको बताया था, आप खुद नोट्स बना लोगे तो अच्छी बात है, वरना पीडीएफ आपको नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर है, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। तो देखो, रोगों का अध्ययन किसे कहते हैं? ईटियोलॉजी। रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? ईटियोलॉजी। ये आपको अच्छे से याद रखना है कि रोगों का अध्ययन क्या होगा, ईटियोलॉजी। और रोगों का कारण, लक्षण, उपचार का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पैथोलॉजी। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि रोगों के लक्षणों, कारण, उपचार का अध्ययन क्या होगा? पैथोलॉजी। और पादप रोगों का अध्ययन यानी पौधों को, प्लांट पैथोलॉजी। पादप रोगों का अध्ययन क्या होगा? Plant pathology. आधुनिक पादप रोग विज्ञान का पिता कौन है? E J Butler. E J Butler आधुनिक पादप रोग विज्ञान का पिता। कवक विज्ञान का जनक कौन है? कवक विज्ञान का जनक है माइकल। और माइकल से ही हम क्या बनाएंगे कि कवक विज्ञान का अध्ययन क्या कहलाता है? माइकोलॉजी। माइकोलॉजी। तो कवक विज्ञान का अध्ययन क्या कहलाएगा? माइकोलॉजी, ठीक है। तो अब ये चीज़ें डाटा आप लिख लेना, साफ सुथरे नोट्स बनाते रहना, ठीक है। अब फसलों के रोग में देखो किस किस कारण से रोग होते हैं। कवक के कारण रोग होते हैं, वायरस के कारण रोग होते हैं, जीवाणु के कारण रोग होते हैं, और अन्य कुछ पोषक तत्वों की कमी हो जाती है तो भी रोग होते हैं, जिसे हम एबायोटिक की कैटेगरी में डालेंगे, यानी अजैविक। तो वन बाय वन डिस्कस करते हैं। देख तो ध्यान से सब चीज़ें समझते रहिए कि देखो कवक के कारण रोग यानी फंगाई, फंगाई के कारण रोग किस किस में, आलू में कवक के कारण रोग क्या होता है? लेट ब्लाइट यानी विलंबित अंगमारी, विलंबित अंगमारी, विलंबित अंगमारी नामक रोग आलू में होता है। किसके कारण? कवक के कारण। झुलसा रोग, झुलसा रोग भी कवक के कारण होता है। हरा रंग सेनिन की, सोलेनिन की उपस्थिति के कारण होता है। अगर आलू का हरा रंग हो जाता है तो हरा हरा रंग आलू का किसके कारण होता है? सेलेनिन, सेलेनिन की उपस्थिति, ये सेलेनिन की उपस्थिति के कारण आलू का रंग हरा होता है। ये भी बात आपको याद रखनी है। तो विलंबित अंगमारी और झुलसा रोग किसके कारण होते हैं? कवक के कारण होते हैं। किसमें? आलू में। पपीता में फल विगलन, आप देखो आपको बताता हूं मैं बात, ये बहुत ही बोरिंग टॉपिक लगेगा आपको, लेकिन आप पढ़ते रहिए, नोट्स बनाइए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आएंगे और आपके क्वेश्चन सही हो जाएंगे। तो पपीता में कौन सा रोग होता है? फल विगलन। किसके कारण? कवक के कारण। अब गेहूं में देखो, गेहूं में आपको बताया था करनाल बंट रोग कवक के कारण होता है। और रस्ट रोग, black rust, black rust, white rust, yellow rust, ये तीनों रोग गेहूं में कवक के कारण होते हैं। अब आगे बात करते हैं, उससे पहले आपको बताया था कि गेहूं में कौन सा एसिड पाया जाता है? ग्लूटेनिक एसिड। गेहूं में ग्लूटेनिक एसिड पाया जाता है। मूंगफली का टिक्का रोग, मूंगफली का टिक्का रोग किसके कारण होता है? कवक के कारण होता है। गन्ना में लाल विगलन रोग होता है। देखो पपीता में फल विगलन रोग होता है और गन्ना में लाल विगलन रोग होता है, जिसे हम रेड रोट रोग भी बोलते हैं। रेड रोट रोग भी होता है गन्ना में, किसके कारण? कवक के कारण। बाजरा, बाजरा में अर्गट रोग, अर्गट रोग जिसे चेपा, आम भाषा में जिसे चेपुआ बोलते हैं, चेपुआ लाग जाए किसके? बाजरा के। तो ये सारे रोग किसके कारण हैं? कवक के कारण है। और किसमें होते हैं ये? इन सभी फसलों में। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको आपको नोट्स बना के याद रख लेना है। और उसके बाद अभी सीधा ही हम बता देते हैं जीवाणु के कारण रोग, जीवाणु से होने वाले रोग। देखो जीवाणु से होने वाले रोग कपास में, कपास में जीवाणु से कौन सा रोग होता है? ब्लैक आर्म हो जाता है, ब्लैक आर्म। ये रोग के डिटेल में नहीं जाना, अपने को सिर्फ नाम याद रखने हैं। बैंगन में भी एक रोग होता है, बैंगन में कौन सा रोग होता है जीवाणु के कारण? छोटी पत्ती, जीवाणु बैक्टीरिया। छोटी पत्ती रोग किसके कारण होता है? जीवाणु के कारण। अब गेहूं में, गेहूं में हमने तीन रोग पढ़े, करनाल बंट और रस्ट रोग, ठीक है। गेहूं में टुंडू रोग, टुंडू, टुंडू नामक जीवाणु के कारण होता है। तो जीवाणु का रोग, अब क्वेश्चन आया हुआ था एक बार कि गेहूं में टुंडू रोग किसके कारण होता है, तो जीवाणु के कारण होता है। शक्करकंद, शक्करकंद, जिसे शक्करगंदी बोलते हैं, इसमें वो होता है छोटी पत्ती रोग जीवाणु के कारण। छोटी पत्ती रोग किसके कारण होता है? जीवाणु के कारण। आलू में, अब देखो आलू के रोग हमने क्या पढ़े थे? विलंबित अंगमारी और झुलसा रोग। आलू में पोटैटो विच ब्रूम रोग होता है, किसके कारण होता है? जीवाणु के कारण। अब देखो नींबू, नींबू में कैंकर रोग, कैंकर रोग किसके कारण होता है? जीवाणु के कारण। तो देखो इसके नोट्स बनाओ और रिवीजन करो इसका, और ट्रिक आप अपनी तरफ से बनाओ, अपने तरीके से याद करने का बनाओ। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें रहेगा गेहूं का रोग हो गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। मूंगफली का टिक्का रोग मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है, नींबू का कैंकर रोग भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, और गेहूं का टुंडू रोग हो गया, कपास का ब्लैक आर्म, बाजरे का इरगट रोग। तो ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, इनको तो ज़रूर याद रखना। बाकी सब याद रख लोगे तो आपके मार्क्स नहीं कटेंगे, यहाँ से क्वेश्चन जरूर आएगा। तो कवक के कारण रोग कौन से कौन से हो गए? विलंबित अंगमारी, झुलसा रोग, हरा रंग आलू का सेलेनिन के कारण होता है, पपीते का फल विगलन और गन्ना का लाल विगलन किसके कारण? कवक के कारण होता है। बाजरे में चेपुआ लाग जाए है, अर्गोट रोग बोलते हैं जिसे, और गेहूं का करनाल बंट, black rust, white rust, yellow rust, और गेहूं का टुंडू रोग टुंडू नामक जीवाणु के कारण होता है। बैंग बैंगन बैंगन में छोटी पत्ती रोग हो जाता है और नींबू में कैंकर रोग होता है। अब आलू का एक रोग और भी बताएंगे आपको, आलू में ऑक्सीजन की कमी से रोग हो जाता है, ब्लैक हार्ट रोग, वो आपको अजैविक कारण में बताएंगे। तो चलिए थोड़ा सा आगे और बढ़ते हैं। विषाणु यानी वायरस के कारण रोग कौन कौन से रोग होते हैं? विषाणु के कारण रोग पौधों में, तंबाकू में कौन सा होता है? मोजेक। देखो मोजेक नाम ही बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। टीएमवी, टीएमवी की फुल फॉर्म क्या रहेगी? तंबाकू मोजेक वायरस, यानी मोजेक वायरस के कारण तंबाकू में रोग होता है। आलू में भी मोजेक वायरस के कारण रोग होता है, यानी पोटैटो मोजेक वायरस के कारण, पीएमवी। ठीक है, तो मोजेक वायरस नाम ही बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। पपीता, पपीता में भी मोजेक नाम का वायरस से रोग होता है। तो पपीता की बात करें तो इसमें भी मोजेक वायरस रोग होता है। जैसे पशुओं में थनैला रोग होता है, लगभग हर पशु में होता है, इसी तरह मोजेक रोग लगभग विषाणु के कारण रोग होता है और लगभग हर फसल में होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रोग है। अब देखो भिंडी में भी yellow vein, yellow vein mosaic रोग होता है, किसमें? भिंडी में। तो येलो विन रोजेक मोजेक रोग किसमें होता है? भिंडी में। तो अब मोजेक से आप ध्यान रखना, ये सारे रोग वायरस के कारण होते हैं, ये पॉइंट आप मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, मोजेक के कारण रोग। ठीक है, अब गन्ना, गन्ना में देखो घासीय प्रो रोग होता है, घासीय, एक सेकंड, गन्ना में क्या होता है? घासीय परोह, घासीय परोह रोग, grass shoot disease. Grass shoot disease किसमें कारण होता है? वायरस के कारण होता है। चुकंदर में twisted apex disease, twisted apex disease, twist का मतलब बुना हुआ, वो भी वायरस के कारण होता है। और केले का रोग होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये बहुत बार पूछा जाता है, आगे भी पूछा जाएगा, bunchy top, bunchy top, bunchy top virus के कारण होता है केले में। तो केला में बंची टॉप वायरस के कारण कौन सा रोग होता है? बंची टॉप रोग होता है। नाम भी वही है, वायरस का भी नाम भी वही है। तिल का फिलोडी रोग और टमाटर का कौन सा रोग? Twisted leaf. देखो याद रखना है तो टमाटर और चुकंदर को एक साथ ही याद रखना, क्योंकि इसमें ट्विस्टेड एपेक्स रोग है और इसमें ट्विस्टेड लीफ, इसमें पत्ते मुड़ जाते हैं, ठीक है। पपीते का मोजेक रोग हो गया, भिंडी का मोजेक रोग हो गया, येलो विन मोजेक रोग, और बादाम में स्ट्रिक पैटर्न हो जाता है इसमें। देखो बादाम का कौन सा रोग हो गया? स्ट्रिक पैटर्न। जैसे बादाम सिंपल होता है ऐसे ही, लेकिन उसमें पैटर्न से बने रहते हैं ऐसे, वो किसके कारण होता है? वायरस के कारण होता है। अब खट्टे फलों में ट्रिस्टेजा नाम का रोग होता है, ट्रिस्टेजा। अब थोड़ी देर पहले मैंने आपको नींबू में बताया था रोग, नींबू में कौन सा रोग होता है? कैंकर रोग होता है। अब नींबू में कैंकर रोग किसके कारण होता है? जीवाणु के कारण। लेकिन खट्टे फलों में ट्रिस्टेजा रोग होता है किसके कारण? विषाणु यानी वायरस के कारण होता है। अच्छे से लिख लीजिए इस बात को, और ये बात आपको अच्छे से याद रखनी है। तो जल्दी जल्दी देखो, तंबाकू, आलू, भिंडी और पपीता, इसमें मोजेक रोग होगा, मोजेक वायरस के कारण। गन्ना में घासीय प्रवाह रोग होता है। चुकंदर में ट्विस्टेड एपेक्स रोग होता है, केला में बंची टॉप रोग होता है, तिल में फिलोडी, टमाटर में ट्विस्टेड लीफ और बादाम में स्ट्रिक पैटर्न और खट्टे फलों में ट्रिस्टेजा नामक रोग होता है। किसके कारण? विषाणु के कारण। अब हम आगे बढ़ते हैं, अजैविक यानी एबायोटिक फैक्टर के कारण रोग कौन-कौन से होते हैं। एक चीज आप ध्यान रखना, कौन सी बात याद, याद रखनी है आपको कि धरती में, धरती में सबसे ज़्यादा किस तत्व की डिमांड रहती है? जिंक की। जिंक की कमी रहती है धरती में सबसे ज़्यादा। वैसे तो नाइट्रोजन की भी और बाकी सारे कंपाउंड उनकी भी कमी रहती है, लेकिन धरती में जिंक की कमी सबसे ज़्यादा रहती है। तो देखो, जिंक की कमी से धान में खैरा नामक रोग होता है। धान का खैरा रोग किसकी कमी से होता है? जिंक की। आलू में ब्लैक हार्ट रोग होता है, ब्लैक हार्ट किसकी कमी से? ऑक्सीजन की कमी से।
अब देखो अगर आलू को आपने कोने में रख दिए, वहाँ पे हवा नहीं आ रही, तो जो आलू होता है उसके अंदर से काले काले आलू अंदर से काला हो जाता है। क्यों हो जाता है? ब्लैक हार्ट बोलते हैं उसे रोग, क्योंकि उसमें ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। यानी पड़े पड़े आलू को भी ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, ठीक है, नहीं तो ब्लैक हार्ट रोग हो जाएगा। नींबू का डाई बैक रोग, डाई बैक रोग नींबू का किसके कारण होता है? कॉपर की कमी के कारण होता है। मटर, मटर में मार्स रोग होता है, मार्स रोग, मटर का मार्स रोग मैग्नीज की कमी से होता है। और आम का छोटी पत्ती रोग होता है, आम का छोटी पत्ती रोग किसकी कमी से होता है? जिंक की कमी से होता है, जिंक की कमी से होता है। मक्का, मक्का में देखो टिक्का रोग पढ़ा था हमने, किसके कारण होता है मक्का में टिक्का रोग? मक्का में टिक्का रोग नहीं, मूंगफली में टिक्का रोग पढ़ा था हमने। तो मक्का में कौन सा रोग होगा? शीर्ष का सफेद होना, शीर्ष का सफेद होना किसके कारण होता है? ये भी जिंक की कमी से होता है। यानी मोस्टली रोग जिंक की कमी से होते हैं। तो आप आलू का थोड़ा सा ध्यान रखना, ये पॉइंट जरूरी रहेगा इसमें। आलू का ब्लैक हार्ट रोग किसकी कमी से होता है, ठीक है। मक्का का शीर्ष रोग। अब कुछ एक रोग और ऐसे हैं जिसके नाम आपको याद रखना है, जैसे फेमस रोग गन्ना, गन्ना में कौन सा फेमस रोग है? लाल सड़न रोग। गन्ना अंदर से लाल हो जाता है, आपने देखा होगा, गन्ना जूस पिया होगा और फिर भी उसका जूस बना देते हैं वो तो। फूल गोभी, फूल गोभी में भी एक रोग होता है जिसका नाम है ब्राउनिंग रोग, ठीक है। तो फूल गोभी को उबालते हैं तो वो ब्राउन हो जाता है, तो इसी, इसी तरीके से आपको याद रख लेना कि फूल गोभी में कौन सा रोग होता है, ब्राउनिंग रोग, ठीक है। हर रोट रोग, हर रोट रोग, हर रोट रोग चुकंदर में होता है। किसमें होता है? चुकंदर में। हर रोट रोग चुकंदर में होता है। मार्स रोग मटर में होता है, किसकी कमी से? मैग्नीज की कमी से। बाजरा में हरित बाली रोग भी होता है। बाजरा में कौन सा रोग होता है? हरित बाली रोग। और सेब में कौन सा रोग होता है? अग्नि नीरजा। तो ये सारे रोग हैं। बाजरा में कौन सा रोग होता है? हरित बाली और अग्नि नीरजा, ठीक है। तो हर रोट रोग किसमें? चुकंदर में। तो ये सारे फसलों के रोग हैं जो आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अजैविक फैक्टर के कारण रोग होते हैं। तो चलिए एक बार फिर से हम जल्दी जल्दी डिस्कशन कर लेते हैं, रिवीजन कर लेते हैं कि कौन सा कौन सा हमने रोग पढ़ा था, ठीक है। तो आप देखो इसमें यहाँ बुक रख के रिवीजन करवा देता हूँ मैं आपको, एक सेकेंड। ये देखो इसमें अच्छे से नोट्स बना रखे हैं। आलू का कौन सा झुलसा रोग या विलंबित अंगमारी रोग आलू में कवक के कारण होता है। पपीता में फल विगलन होता है। और गेहूं में कौन सा करनाल bunt, brown rust, yellow rust, black rust रोग होता है। और देखो मूंगफली का टिक्का रोग किसके कारण? कवक के कारण। गन्ना का लाल विगलन रोग, बाजरा का एर्गट रोग, जीवाणु से होने वाले रोग, बैक्टीरिया से होने वाले रोग कौन कौन से हैं? ब्लैक आर्म कपास में, छोटी पत्ती रोग किसमें? बैंगन में, टुंडू रोग गेहूं में, छोटी पत्ती रोग किसमें? शक्करकंद में, आलू रोग किसमें? आलू में कौन सा रोग होगा? पोटैटो विच ब्रूम। नींबू का कैंकर रोग होता है। और इसी तरह से वायरस से होने वाले रोग, मोजेक वायरस के कारण सबसे ज़्यादा रोग होते हैं, तो याद रखना तंबाकू में भी मोजेक वायरस के कारण होता है, आलू में भी मोजेक के कारण होता है, और पपीता में भी मोजेक वायरस के कारण, और भिंडी में येलो विन मोजेक के कारण ये रोग होते हैं। अब चुकंदर में ट्विस्टेड एपेक्स डिजीज होता है, और बादाम में स्ट्रिक पैटर्न का रोग होता है, और टमाटर में ट्विस्टेड लीफ, केले में बंची टॉप वायरस के कारण रोग होता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अजैविक फैक्टर के कारण रोग कौन से कौन से होंगे? धान का खैरा रोग होता है, आलू का ब्लैक हार्ट रोग होता है, नींबू का डाईबैक रोग हो गया, मटर का मार्स रोग हो गया, आम का छोटी पत्ती होना, या फिर मक्का का सिर का सफ़ेद होना, ये सब जिंक की कमी से होते हैं। ठीक है, नींबू का डाईबैक रोग कॉपर की कमी से होता है, गन्ने में लाल सड़न रोग होता है। तो नेक्स्ट हम पढ़ते हैं क्रांतियाँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, आज के लिए इतना ही। ये रोगों के लिए नोट्स बना लेना, वरना तो आपको ऑनलाइन मिलेंगे ही। कोशिश ये करना खुद नोट्स बना लेना, खुद बनाओगे तो आपकी अच्छी तैयारी होएगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।